सभी का स्वागत है सक्सेसकी98 में और जो भी चैमल पर फर्स टाइम आ रहे हैं चैमल को सस्क्राइब करने के बाद दोटिफिकेशन के घंटे को दबा दीजेगा ताकि हर एक विडियो आप लोग देख पाएं और इस क्लास का पूरा का पूरा जो पिडियाफ है आप लोग सक करेंट अफर कप चलता है तो आप जो चलता है सुबह में साड़े चार बजे ताकि आप देली का करेंट अफर भी देख पाऊ 10 मिनट का और यहां से 12-13 मिनट यानि 22 मिनट में आप पूरे साल भर का कवर कर ले रहो इतना टाइम तो आपको निकालना ही पड़ेगा अगर आ आपको जज करना है कि 40 में आपको कितने question का answer जो है वो सही सही पता था ठीक है तो पहला प्रस हमारे सामने क्या है वो देख लेते हैं पहला प्रस ने 2018-19 के लिए डीडी महिला किसान पुरुसकार का पहला पुरुसकार किसने प्राप्त किया है उनका नाम बताना है और वो ह आपका स्वाति सिंग्डे ठीक है option number C question पढ़ रहा हूं आपके सामने हैं आपको भी answer देना है मैं 2-3 second पर एक question पढ़ने के बाद आपको time दूँगा ठीक है अगला प्रस नमारे सामने हाल ही में कुर्ग Arabic का जो coffee है उसको geotake यानि geographical indication का tag मिला है यह किस राज में उगाया ज जाता है यह आपको बताना है और यह उगाया जाता है आपका करनाटका में ठीक है अगला प्रस हमारे सामने हैं कि आपको बताना है कि cashless यानि cashless निकासी के लिए किस bank ने योनो cash launch किया है और यह launch किया गया है आपका SBI यान State Bank of India के द्वारा ठीक है option number D अगला प्रस हमारे सामने है 2020 का under 17 मैला विसक फुटबॉल की मेजबानी कौन सा देश करने वाला है 2020 में और यह करने वाला है हमारा भारत यानि इंडिया अगला प्रस हमारे सामने है ESPN World Famous Fame एक सो सूची में 2019 में किसने top किया है यानि ESPN World Fame के मामले में 100 जो list निकाला गया थ ESPN के द्वारा उसमें top पर कौन है और top पर जिन प्रेका नाम है वो है आपका किस्चानियो रोनाल्डो ठीक है जो पुर्तगाल के जो बहुत अच्छे फुटबॉल प्लियर है किस्चानो रोनाल्डो अगला प्रस हमारे है इंडोर के होलाकर स्टेडियम में सायद मुस्ताक अली ट्रोफी किस राजी ने जीता है आपको बताना है और एक क्वेसर में आपको बता दूँ जो सेयद मुस्ताक अली ट्रोफी है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है तो ये जुड़ा हुआ है आपका किर्केट से और ये किस ने जीता है तो ये जीता है आपका करनाठका न ठीक है, option number C, अगला प्रस्त हमारे सामने है, Westweek परियावन आउटलुक रिपोर्ट, छटवे ससकरन का सिर्षक, यानि टाइटल क्या है, यह आपको बताना है इस question में, और इस बार का जो टाइटल दिया गया है, वो दिया गया है, स्वास्त ग्रह और स्वास्त लोग, यानि healthy planet healthy people, अगला प्रस्त जो हमारे सामने है, और यह question आप सभी को तो पता होना चाहिए, जो भी current affair follow कर रहे है, आपको बताना है, गोवा के मुख मंतरी मनोहर पारिकर, जिनका हाल फिलाल में निधन हो गया था 17 मार्च को, 2019 को, जो अन्ना साय की cancer से जुजने के बाद उनका निध चुके थे, IIT बंबे का, ठीक है, मुंबई, अगला प्रस्त हमारे साने है, जो अभ्यास है एक, जिसका नाम क्या है, F-Index, वो 19 मार्च को जो है, वो 18 मार्च को जो है, उसको शुरुवात हुआ था, आपको बताना है, F-Index 19 नाम दिया गया था, यह जो अभ्यास है, वो इ अगला प्रस्त हमारे सामने है, चक्रवात, I-D-A-I ने 1.5 मिलियन से अधिक लोगों को परभावित किया है, जिनमें निमलिखित महादीवपो में से है, आपको बताना है, वो कौन सा महादीवप है, जहां पर सबसे ज़्यादा परभाव पड़ा है, और वो है आपका उप जिनका नाम कै है, इर्फान कैटी ने 2020 Tokyo Olympic के लिए किस सेड़ी में क्वालिफाई किया है, आप सभी को बता दू, 2020 में जो है Olympic कहा होने वाला है, तो वो होने वाला है Tokyo में, और ये भी याद रखिएगा, और जो इर्फान कैटी ने क्वालिफाई किया है, वो किया है race walking के लि पिना की चंदरा घोस एक बार नहीं बहुत बार बहुत सारे स्थिफ्ट में हाल फिलाल के एक्जाम में पूछा गया है। को बढ़ावा देने के लिए Microsoft के द्वारा सुरूख की गई परियोजना यानि परियाना है या आप कर लिजेगा परियोजना का नाम बताना है। उसका नाम क्या था तो वो है आपका option number C संगम। ठीक है। अगला प्रस हमारे सामने है उजबेकिस्तान गर्राज में भारत के अ वो IPL 2019 सीजन के लिए अधिकारिक भागिदारी के रूप में जो है वो नामित किया गया था उसका नाम बताना है और सभी को पता है ड्रीम 11 और ये भी अभी IPL जो क्रिकेट चल रहा वर्ल्ड कप वहाँ पर भी ये ड्रीम 11 जो है वो भागिदार है ठीक है। अगला प्रस ह हमारे सामने है आज का और देखिएगा कितने क्वेस्टन आप सभी सही कर पा रहे हैं मैं बार बार बोलो डेली अपने आपको जच करना है ठीक है। कितना है ये आपको बताना है और वो है आपका 9.6 billion option number D अगला प्रस हमारे सामने परतिष्ट कुसुम गार्ग साहित राष्टी साहित प्रिसकार के लिए किसे चुना गया हाला कि ये question मैंने आप सभी को कल ही करवाया था सायद ना देखकर लग रहा है और इसका answer मैंने भी आप उकल बताया था उनका नाम क्या है तो उनका नाम है आपका बेद राही option number C देन्मार के specialist के द्वारा एक gender neutral AI voice जो है वो जारी किया गया है digital service के लिए उसका नाम क्या दिया गया है तो उसका नाम है आपका Q option number A अगला प्रस हमारे सामने है कि भारत के लिए जलवायू ब आज है आपका आसाम option number D यानि आसाम जो है वो सबसे ज़्यादा क्या है और सुरक्षीत है ठीक है अस्टेलियन F.I. Grand Prix 2019 के बीजेता कौन है उनका आपको नाम बताना है और ये जो है वो कार रेसिंग गेम है और उनका नाम क्या है वल्टेरी बोटास option number A is the correct answer ठीक है संयुक परियावन सभा का चौथा सत्र कहां आजित किया जाएगा ये आपको बताना है और ये किया जाएगा आपका नेरोबी में option number B ठीक है अगला प्रस हमारे सामने है हाल ही में 2019 का global recycling day किस दिन मनाया गया है और ये कम मनाया गया है तो ये मनाया गया है आपका 18 March को और आपको ब कोई के 11 मुखमंत्री के रूप में किसा पतली है अगर करेंट अफेर सुबह साड़े चार बजे फॉलो कर रहे है तो इस क्वेस्टिन में माइन में हलका सा भी डाउट नहीं आना चाहिए एंसर क्या है परमोच सावंत option number A is the correct answer अगला प्रस हमारे सामने मुख्ये संबानी अगला प्रस हमारे सामने हैं कौन सा सीटी जो है वो होस्ट करने वाला है थर्ड इंडिया जपान वरक्स आप और डिसास्टर रिक्स रिडक्शन आपदा जोखिम निवनी करण पर किस सहर ने तीसरी भारत जपान कारसाला की मिजबानी करेगा और वो स्टेट कौन सा है वो स्टेट है आपका option number A न्यू दिल्ली अगला प्रस हमारे सामने आपको बताना है इंडिया पोस्ट ने यानि इंडिया पोस्ट आफिस ने एक परियावणन पहल पर एक विसेश स्टैंप कवर जारी किया है उसका नाम बताना है और वो है आपका आइस स्टूप option number B ठीक है अगला प्रस हमारे सामने हाल ही में मार्च 2019 में कौन से भारत्य एयर लाइन्स वाहक International Air Transport Association में सामिल हुए है यानि International Air Transport Association में कौन सा एयर लाइन जो है इंडिया का वो सामिल हुआ है उसका नाम ब Insolvency and Bank Corruption Board of India ने हाल ही में Insolvency and Bank Corruption Code के बहतर कारे निवन के लिए किस संघटन के साथ समझाता जो है उस पर डिल साइन की है आपको बताना है और वो कौन सा है F I C C I ठीक है अगला प्रस हमारे सामने है हर साल अंतराष्टिया खुसिया कम मनाई जाती है अच्छा हर साल International Day of Happiness कम मनाते हैं ये आपको बताना इस question में और ये मनाया जाता है आपका 20 March को Option No.A ठीक है नेस question हमारे सामने है और ये question exam में आया हुआ है किस राष्ट के राष्ट पती ने सत्ता में लगबग 30 वर्सों के बाद अपने पज से इस्थिपा दे दिया है तो सही answer क्या है Option No.D है वो पहली transgender है और ये किस state में बनाया गया था आप सभी को पता ये महराष्ट की है तो ये बनाया गया था लोगसवा चुनाओ के लिए महराष्ट के लिए ठीक है Option No.B अगला परस हमारे सामने है कौन सा cricket stadium पहली बार T10 यानि आपने सुना होगा test match T20 one day match अब T10 cricket league की मेज करेगा वो कौन सा आपका ये है तो वो है जायत cricket stadium option No.A ठीक है अगला परस हमारे सामने है अफगनिस्तान ने किस रास्ट को हरा कर अपना पहला test match जीता है यानि cricket की बात कर रहा है और उन्होंने किसको हराया है तो उन्होंने हराया है आपका Ireland को option No.C ठीक है अगला परस हमा तरक्षक जहाज बन गया है और उस जहाज का नाम क्या है तो वो है आपका वीजीत option No.A अगला परस हमारे सामने है हाल ही में रितु बेरी को भारत में किस देश के संस्कृतिक और परेटन राजदूत के रूप में नुक किया गया है आपको ये बताना है और वो क्या है चैंपियन का ताज जो है वो पहनाया है यानि किस क्लब ने ये टूर्णामेंट जो है फुटबॉल का वो जीता है तो वो कौन है आपका option No.D बैंगलोरू FC अब आपको कॉमेंट करकर बताना है कि आपने कितने question के सही-सही answer दिये है ठीक है और इसका पूरा का पूरा पू लिए